अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज चैप्टर टू का लेक्चर एट करने जा रहे हैं। ये आपके सामने आज सत्रह तारीख़ है, seventeen eight two thousand two, आज मंडे है। आ, कुछ प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से ये लेक्चर मैं थोड़ा लेट कर पाया हूँ। रात को मैंने टेक्स्ट आपको कर दिया था कि सॉफ्टवेयर इशू है, वो जिस सॉफ्टवेयर से हम रिकॉर्डिंग करते हैं उसमें थोड़ा सा इशू था। बहरहाल ये आपके सामने इस वक्त हम Numericals कर रहे थे एडिशन ऑफ वेक्टर के, उनमें से एक प्रॉब्लम नंबर सेवन हमने कर लिया था और प्रॉब्लम नंबर नाइन आपके सामने ये लिखा हुआ है। तो आप अगर इस पे कंसंट्रेट करें, ये वाले पे, ये देखें, थोड़ा सा जूम किया है मैंने आपके सामने, ये उम्मीद है कि अब ये पढ़ा जा रहा होगा। ये क्वेश्चन नंबर नाइन है। एट मैंने छोड़ा क्योंकि एट का टॉपिक अभी हमने नहीं किया है, वो जब हम कर लेंगे तो फिर हम उसे पढ़ लेंगे। तो आप क्वेश्चन पहले देख लीजिए। The position vector of point P and Q are given by R one, ये इसकी वैल्यू दी है two i plus three j minus k and R two यानी कि three i minus three j plus two k. Determine P Q. देखें पी क्यू लाइन सेगमेंट है, इसकी लेंथ हमने बतानी है in term of rectangular unit vector. Rectangular unit vector का मतलब होता है I J and k and find its magnitude. तो जो भी आंसर आए फिर आपने उसका यूनिट वेक्टर भी उस उसका मैग्नीट्यूड भी कैलकुलेट करना है। देखें फ़र्ज़ करें कि हम इससे पहले पोजीशन वेक्टर की डेफिनेशन देख चुके थे। फ़र्ज़ करें कि कोई एक पॉइंट P इस जगह मौजूद है, ये, अच्छा इसका मैं पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करता हूँ, ये ये आ गया, ये पॉइंट P और इसका पोजीशन वेक्टर। इसका जो आपको पता है कि जो पोजीशन वेक्टर होता है उसकी एक इक्वेशन भी होती है, इसकी इक्वेशन है आर वन, फ़र्ज़ करो two i plus three j minus k, ये इसकी इक्वेशन हो गई। और दूसरा पॉइंट Q, ये पॉइंट Q है, इसका पोजीशन वेक्टर अगर ड्रॉ करना चाहेंगे, अच्छा आप स्केल से अगर ड्रॉ करेंगे तो ये स्ट्रेट लाइन आएगी। वाइट बोर्ड पर क्योंकि मार्कर स्लिप करता है तो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना थोड़ा मुश्किल होता है। ये Q Q point हो गया और इस Q point की अगर मैं पोजीशन वेक्टर की बात करूं तो इसका पोजीशन वेक्टर है are to और इसकी इक्वेशन है four i minus three j plus k. अच्छा अब मुझे मालूम क्या करना है, मुझे मालूम करना है पी क्यू, यानी कि मुझे ये वाली लेंथ मालूम करनी है, ये वाली। अच्छा मैं इस पर इस तरफ से अगर ये ड्रॉ कर दूँ, ये चीज़ मुझे मालूम करनी है, इसका नाम मैं रख देता हूँ डेल्टा आर, और ये डेल्टा आर किसके इक्वल है, पी क्यू के। तो डायग्राम के लिहाज से देखें, अ, ये खुद ब खुद यानी आर वन में ऐड हो रहा है डेल्टा आर, और ये क्या चीज़ है, ये ओ से लेके क्यू तक, ये इन दोनों का रिजल्टेंट नज़र आ रहा है। तो मैं फ्रॉम डायग्राम लिख सकता हूँ कि ये वाला वेक्टर यानी ओ क्यू यहाँ से लेके यहाँ तक, ये, ये रिजल्टेंट है किसका, इसका प्लस इसका, यानी O P plus P Q. अच्छा, अब ये डायग्राम में देखें आप, ओ क्यू इक्वल है किसके, दिस प्लस दिस, यानी O P plus P Q. अब वैल्यूज रख दें इसमें, तो यहाँ क्या आएगा, आर टू इक्वल है ओ पी किसके इक्वल है, ओ पी ये R one plus P Q किसके इक्वल है, डेल्टा आर। ठीक है। अच्छा, मुझे क्या मालूम करना है, मुझे मालूम करना है पी क्यू यानी डेल्टा आर मालूम करना है। तो ऊपर का क्वेश्चन मैं मिटा देता हूँ, इसी में, अ, मैं ये सॉल्व करता हूँ या मैं इधर कर देता हूँ। मैंने दूसरा क्वेश्चन पहले से लिख, लिख रखा था, तो वक्ती तौर पे आप समझ लें कि मैं इस जगह पर इसे सॉल्व कर लूँ। तो डेल्टा आर मालूम करने के लिए आर वन मैं इधर ले आता हूँ, ये आ गया डेल्टा आर। अब इसमें वैल्यूज़ रख दें, are to की वैल्यू कितनी है, four I minus three J plus two K, ये वाला माइनस आर वन की वैल्यू लिखेंगे अब, two I plus three J minus K, और ये इक्वल है किसके, ये डेल्टा आर, ये एज इट इज़ उतार दिया आपने। अच्छा, अब आई जे के को सॉल्व कर दें। अ, ये four I minus plus minus का टू आई मैंने इसके साथ लिख दिया, ये माइनस का three J minus plus minus का थ्री जे, ये प्लस टू के है और माइनस का के, प्लस टू के पहले लिख दिया, माइनस माइनस प्लस के, और ये डेल्टा आर। अच्छा, अब ये फोर आई में से टू आई गया तो टू आई बचेगा, माइनस माइनस ये प्लस हो गया आपस में सिक्स जे, ये प्लस का टू के और ये के, ये हो गया थ्री के।
और टू आई, अच्छा ये जो डेल्टा आर है ये तो इसकी लेंथ पता चल गई हमें, ये पोजीशन वेक्टर आ गया ये वाला, ये वाला। अब इसका मॉड मालूम करना है तो डेल्टा आर का मॉड क्या होगा। मॉड मालूम करने का तरीका मैंने आपको बता दिया था, इस तरफ मैं इसे मिटा के यहाँ पे कर रहा हूँ। तो डेल्टा आर मालूम करने के लिए आई का स्क्वायर प्लस जे का स्क्वायर प्लस के का स्क्वायर, तो आई का, आई के साथ लगा हुआ है, अ, टू, ये आ गया टू, जे के साथ लगा हुआ है सिक्स माइनस का सिक्स, और के के साथ लगा हुआ है थ्री, तो ये थ्री आ गया। तो मेरे पास आ गया टू का square four plus thirty six plus nine, sorry thirty six plus nine, ये हो गया फोर्टी नाइन। नॉर्मली आंसर अगर होल नंबर में आ जाए तो एक हिंट होती है कि शायद आंसर हमारा सही आया है। तो ये देखें फोर्टी नाइन का रूट सेवन यूनिट्स, ये डेल्टा आर है, और डेल्टा आर को हमने डायग्राम के लिहाज से पी क्यू कहा था, तो इसका मॉड, इसका मॉड होगा, तो पी क्यू की लेंथ हमारे पास आ गई है सेवन यूनिट्स, ये इसका आंसर। ठीक है, तो जो असाइनमेंट है आज का उसमें आपने ये दो Numericals लिखे हुए हैं, ये दोनों Numericals मैं आपके सामने सॉल्व कर रहा हूँ। इन्हीं दोनों Numericals को आपने अपनी कॉपी पर लिख के और मुझे अपलोड कर देना है। इसे आप लिख लीजिएगा, थोड़ा सा रिवाइंड, रिवाइंड करके आप दोबारा देख सकते हैं, मैं इसे मिटा रहा हूँ। अच्छा ये देखें, ये क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा है prove that vector A B and C, ये इनकी वैल्यू साथ दी हुई आई जे के की फॉर्म में, कैन फॉर्म अ ट्रायंगल, कि ये तीन वेक्टर्स हैं पोजीशन वेक्टर, और ये तीनों किसी ट्रायंगल का पार्ट भी हो सकते हैं। इसके बाद इन्होंने एक क्वेश्चन इसमें फर्दर ये ऐड किया कि इन तीनों के मीडियंस मालूम करके उनको कैलकुलेट करें। वो एक बेकार का क्वेश्चन है जो कि फाइनल एग्जाम में कभी नहीं आता, और इसके पीछे रीज़न ये है कि ये बहुत तवील क्वेश्चन है।
Physics के Numericals में और Physics के पेपर में कोई ऐसा क्वेश्चन जो कि 4 मिनट्स या 5 मिनट्स से ज़्यादा का टाइम लेता है, नॉर्मली वो, अ, पेपर का हिस्सा नहीं होते, क्योंकि ये शॉर्ट क्वेश्चंस में ये क्वेश्चंस आते हैं, 4 नंबर्स इनका वेटेज होता है और 5 मिनट से ज़्यादा इनकी, अ, टाइम ड्यूरेशन नहीं हो सकती है। तो बहरहाल ये क्वेश्चन कि इन तीन वेक्टर से प्रूफ करें कि ये किसी ट्रायंगल का पार्ट हैं, अ, ये क्वेश्चन आता है, तो ये हम प्रूफ कर रहे हैं। देखें, अ, तीन वेक्टर्स अगर किसी ट्रायंगल का पार्ट हैं तो इसका क्या रीज़न हो सकती है। देखें, एक अगर मैं ऐसे वेक्टर ड्रॉ करूं, एक मैं ऐसे ड्रॉ करूं, तो ट्रायंगल ऐसा शेप तो नहीं होता, ठीक है। इस ट्रायंगल का मतलब होता है कि ये जो तीसरा वेक्टर है ये इससे जुड़ा हुआ होना चाहिए ऐसे। ये थ्री साइडेड, अ, डायग्राम बन गई। तो आप देख रहे हैं कि तीनों वेक्टर्स एक दूसरे के साथ ज्वाइन हुए हैं। तो अगर मैं इसे ए का नाम दूं, इसे बी का नाम दूं और इसे सी का नाम दूं, तो practically head to tail rule के हवाले से क्या बनता है कि ए और बी आपस में क्या हो रहे हैं, ये ऐड हो रहे हैं, और सी क्या है, सी इन दोनों का रिजल्टेंट वेक्टर है, क्योंकि हेड से हेड मिल रहा है और टेल से टेल मिल रहा है। तो अगर मैं कोई से दो वेक्टर्स को ऐड करूं और उनका रिजल्ट तीसरा वेक्टर आ जाए तो ये प्रूव हो जाता है कि ये तीनों वेक्टर्स आपस में जुड़े हुए हैं। तो तीन वेक्टर्स जब आपस में जुड़े हुए होंगे तो थ्री साइडेड डायग्राम बनेगी और फिर वो ट्रायंगल का पार्ट होंगे, ठीक है। ये बात समझ में आती है। यही चीज़ हम यहाँ प्रूफ कर रहे हैं। तो नॉर्मली इस किस्म के थ्योरेटिकल क्वेश्चंस में डेटा बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो बना लें, लेकिन कोई ज़रूरत है नहीं मेरे लिहाज से। तो अब आप ये देखें कि हेयर, अच्छा अब इसको थोड़ा सा टेक्निकली आप देखें, वेक्टर बी में ये 4 आई है और ये आई है। अगर मैं इन्हें ऐड करूँ तो आई में आई ऐड, आई ऐड हो जाएगा, 4 आई में से अगर ये 1 आई निकलेगा तो आंसर आएगा 3 आई। यानी अगर मैं बी और सी को ऐड करूँ तो वेक्टर ए आने के इम्कानात हैं। तो मैं ऐसे ही करता हूँ, तो मैं यहाँ लिखता हूँ पहले, अ, वेक्टर बी प्लस सी। अच्छा, वेक्टर बी के कंटेंट्स पहले लिख दें और सी के बाद में लिख दें। अच्छा, अब इन ब्रैकेट्स को खोल दीजिए, आई को आई के साथ लिख लें, जे को जे के साथ, ये माइनस का आई प्लस का 4 आई इसके साथ मैंने लिख दिया, प्लस का थ्री जे, ये वाला माइनस का टू जे ये मैंने इसके साथ लिख दिया, प्लस का फोर के और इस तरफ क्या है माइनस का के, ये मैंने इसके साथ लिख दिया। अब इसे सॉल्व कर दें, ज़रा सिंप्लीफाई करें कि आंसर आता है। फोर आई में से एक आई गया three I, three J minus two J ये बच गया जे, और फोर के माइनस का के ये बच गया थ्री के। अब ये देखें ये क्या चीज़ है, ऊपर देखें, अ, अच्छा, मैंने क्वेश्चन कहीं गलत तो नहीं लिख दिया। क्वेश्चन नंबर 10 किधर गया, ये रहा। ए है three I plus J minus का टू के। अच्छा, ये मैंने के जो सी का वेक्टर है ये मैंने गलत लिख दिया, यहाँ सिक्स के था, माइनस का सिक्स के। अच्छा, फोर के में से सिक्स के निकलेगा तो माइनस का टू के बचेगा ये, क्योंकि मैंने पहले ये कई दफ़ा किए हुए क्वेश्चंस तो मुझे पता है कि ये ऐसे ही होते हैं, इसलिए वो बाय मिस्टेक ऊपर हो गया। तो ये देखें three I plus J minus two K, ये, ये पूरी चीज़ क्या है, ये पूरा है वेक्टर ए। तो अब हम क्या कह सकते हैं कि बी वेक्टर और सी वेक्टर को ऐड करने से वेक्टर ए आ जाता है। इसका मतलब है कि ये तीनों वेक्टर्स आपस में ज्वाइन हैं, यानी तीनों किसी ट्रायंगल का पार्ट हो सकते हैं। तो यही लिखेंगे as by adding A B and C we get A as their resultant vector. Therefore, we can say that three vectors form a triangle. पूरा स्टेटमेंट आपने लिख देना। ये मैं इसको थोड़ा जूम आउट करूं। Okay, as by adding B and C we get vector A, uh, as by adding B and C we get A as their resultant vector. Therefore we can say that three vectors form a triangle. ठीक है भाई, अ, यहाँ तक, अ, कर लीजिए। ये दोनों Numericals आप अपनी कॉपी भी करके गूगल क्लासरूम में सबमिट कर दीजिए ताकि आपकी आज के दिन की अटेंडेंस लगाई जा सके। तो मैं इसे, अ, आपके असाइनमेंट के तौर पे आपको दे देता हूँ।